हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Manasa. आप सभी का मेरे चैनल में हृदयपूर्वक स्वागत है। तो ये शाम का टाइम हो रहा है और दोपहर के टाइम पे ना मैंने ये नारियल यहाँ पे रख दिया था धूप लगने के लिए, लेकिन अभी बारिश होने वाली थी तो इसीलिए मैंने नारियल अंदर रख दी और जल्दी जल्दी ऊपर आ गई हूँ कपड़े निकालने के लिए, क्योंकि ना छोटे छोटे बूंदे पड़ने लगे थे। तो बस मैं जल्दी से कपड़े निकालती हूँ। तो आज ना कुछ ज़्यादा कपड़े हो गए हैं तो इनके कपड़े ना मैं अलग से डालती हूँ। तो आज इनके कपड़े भी मैंने धोए हैं, तो इसीलिए देखिए इतने सारे कपड़े हो गए हैं। और बादल ऐसे छाया हुआ है कि लग रहा था बहुत ज़्यादा बारिश होने वाली थी, लेकिन जैसे मैं कपड़े लेके नीचे आई हूँ ना तो बारिश बिल्कुल रुक गई है। जब मैं ऊपर जा रही थी ना तो छोटे छोटे बूंदे गिरने लगे थे। फिर बाद में मुझे लगा कि और थोड़ी देर में अगर कपड़े वहाँ पे ही रख देती तो अच्छे से सूख जाते। और इनके ये जो जीन्स पैंट्स है ना ये ठीक से सूखे नहीं है, तो अब मैं यहाँ पे डाल देती हूँ, क्योंकि ना फिर से ऊपर जाना फिर आना ये तो मुझसे नहीं हो पाएगा, इसीलिए बस यहाँ पे ही डाल देती हूँ। और मौसम ना कितना अच्छा लग रहा था, मतलब ठंडी ठंडी हवा आने लगी थी। फिर बाद में ये कुछ बर्तन थे मैंने यहाँ पे रख दिए थे, क्योंकि अंदर ना सिंक के पास धोते हैं तो इतनी जगह नहीं होती है ना, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे डाल दी। तो ये कुछ बर्तन थे जैसे हम पैक करके लाए थे ना वैसे ही रख दिया था। और जब माँ थी ना तो सारे बर्तन साफ़ करके रख दी, लेकिन इन्हें ना हम ऐसे ही एक कोने में रख दिए थे। मैंने बताया था ना कि छोटे बेडरूम में कुछ सामान ऐसे ही पड़ा हुआ है, तो उन्हीं में से मैं निकाली थी, क्योंकि ना मुझे अभी उस रूम को भी ठीक करना है। और देखिए यहाँ आने के बाद, मतलब नए घर में आने के बाद ना पूरी तरह से काम जो है नहीं हो पा रहा है। और देखिए इतने सारे बर्तन मैंने निकाल के आज साफ़ कर दिए। इनका ना इतना यूज़ नहीं हो पा रहा है, इसीलिए मैंने अभी तक नहीं निकाले थे। और मैं देखूँगी कि जो मुझे यूज़ करना है उन्हें निकाल के रख दूँगी, और बाकी के जो भी प्लास्टिक के या स्टील के जो बर्तन है ना उन्हें मैं ऊपर रख दूँगी, क्योंकि यहाँ पे ना ज़्यादा स्पेस नहीं है। पहले जिस घर में हम थे ना बहुत बड़े बड़े रूम थे, सामान रखने के लिए भी जगह थी, लेकिन यहाँ पे ना मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है कि मैं कहाँ पे रख दूँ। और अभी देखिए मैं फ्रेश होके आ गई हूँ और इनके लिए चाय बना रही हूँ। तो मुझे ना चाय पीने का मन नहीं कर रहा था, तो बस इनके लिए ही बनाया है। और यहाँ पे ना मैं कप में चाय डालते हुए इन्हीं से बात कर रही थी। तो कभी-कभी ना मैं भूल जाती हूँ कि कैमरा ऑन है और मेरा काम करती जाती हूँ। और आपको भी लगता है ना कि Manasa स्माइल नहीं करती हो, सीरियस होके काम करती हो, तो मैं अपने काम में क्या बोलते हैं निमग्न हो जाती हूँ और मुझे याद नहीं रहता है कि मैं कैमरा ऑन करके काम कर रही हूँ। और यहाँ पे देखिए ये कुछ तुअर दाल जो होते हैं ना, मतलब साबुत तुअर दाल कहते होंगे, उन्हें ही सुबह के टाइम पे मैंने भिगो कर रखा था।
और उन्हें अभी बॉईल करने के लिए रख दिया है। फिर बाद में ना इस चारपाई में चादर बिछा देती हूँ और जितने भी कपड़े हैं ना इन्हें तय करके रख देती हूँ। और आपको इस व्लॉग में ना ससुर जी नहीं दिखेंगे क्योंकि ससुर जी गाँव गए हैं, तो बहुत दिन हो गए हैं ना यहाँ पे आके, उनको ना मतलब यहाँ पे मन नहीं लग रहा था और कहने लगे कि मुझे गांव जाना है, तो हम ही रोक के रखे थे, लेकिन वहाँ पे कुछ काम था, ससुर जी को जाना ही पड़ा। और वो भी मतलब अच्छा लगा उनको कि अभी मुझे गांव जाने का मौका मिल रहा है करके। तो ससुर जी से पहले ना माँ भी चली गई है और दोनों के जाने के बाद ना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है, खासकर ससुर जी के जाने के बाद, क्योंकि ससुर जी होते हैं ना तो इसी चारपाई में लेटे रहते हैं और उनसे बातें करना, उनके लिए चाय बनाना, ये सब मुझे अच्छा लगता था। अभी देखिए घर मतलब सूना सूना सा हो गया है। और ये सारे बर्तन देखिए थोड़ी देर के लिए मैं ऐसे ही रख दूँगी। और अभी तक ना जितने भी कपड़े मैंने तय करके रखे थे ना उन्हें यहाँ पे रख दूँगी। तो ये सारे डेली वेयर के कपड़े हैं। और आप बोल रहे थे कि दीदी ये देखने में अच्छा नहीं लग रहा है तो आप पर्दा डाल दो करके, तो मैंने भाभी से पूछा है तो वो कह रहे थे कि सारे खिड़कियों में और दरवाज़ों में एक ही साथ हम पर्दा लगाने के लिए जो रॉड होता है ना उन्हें लगाएंगे, क्योंकि उनके घर में भी अभी तक नहीं लगाया है। तो उन्होंने बुलाया है जो आके लगाते हैं ना, लेकिन वो नहीं आ रहे हैं। तो मैंने उनसे बोला है कि जल्दी करो क्योंकि देखने में अच्छा नहीं लग रहा है ना, तो इसीलिए ना मेरा घर जो है जल्दी सेट नहीं हो पा रहा है, क्योंकि कुछ काम है करने के लिए। अगर अभी मैं किसी तरीके से लगाती तो उसे निकाल के फिर से मुझे लगाना पड़ेगा, मतलब डबल डबल काम होगा। तो इसीलिए ना मैं धीरे धीरे करके ही सारे काम कर रही हूँ। और अभी जो मैंने तुअर दाल को रखी हूँ ना तो वो अच्छे से बॉयल नहीं हुए हैं, तो फिर से मैं कुकर में डाल के रख देती हूँ। तब तक ये जितने भी बर्तन थे ना ये भी अच्छे से सूख गए हैं और एक कपड़े से ना फिर से मैं पोंछ के रख देती हूँ। और अभी बच्चे स्कूल से आ गए हैं, मैंने सोचा बच्चे स्कूल से आने से पहले ही मैं कर दूँ, मतलब तुअर दाल का जो करना है ना, क्योंकि बच्चे ना स्कूल से आने के बाद कह रहे हैं कि हमें भूख लग रही है, कुछ ना कुछ बनाओ। तो बस बच्चे आके मैगी बनाने लगे हैं, तो मुझे ठीक नहीं लगा क्योंकि रोज़ रोज़ मैगी खाना अच्छा नहीं लगता है। और जो मैं पहले बनाती थी ना डीप फ्राई करके या कुछ तेल में तल के बनाने का, अभी कुछ दिनों से मैंने बंद किया है, क्योंकि मुझे जब से टाइफाइड हुआ है ना तब से वो सारे चीज़ें जो है वो मैंने अवॉइड ही किया है। तो इस तरह से हेल्दी चीज़ें अगर बनाते हैं तो बच्चों के लिए भी अच्छा होगा और हमारे लिए भी। तो बस मैंने सोचा है कि आज से बच्चे स्कूल से आने के बाद कुछ ना कुछ हेल्दी में खाने को दे दूँ। और अभी चिन्नू जो है नहाया है और सैनवी जा रही है नहाने के लिए। और मेरा कुकर देखो इसी तरह से पानी बाहर निकलता रहता है। और अभी तक ना दाल जो है अच्छे से कुक हो चुका है और इसे ना अभी हम चौक लगा देते हैं। तो बस सिंपल सा हम चौक लगा देते हैं। इसमें ना हरी मिर्च और एक प्याज डाल के, अगर हमारे पास क्या बोलते करी पत्ता होता तो अच्छा रहता, लेकिन मेरे पास अभी करी पत्ता नहीं है। तो हमारे सामने एक पेड़ है, लेकिन अभी रात हो गई है ना, तो रात होने के बाद हम नहीं तोड़ते हैं, तो इसीलिए बिना करी पत्ता डाले ही इसे चौक लगा देते हैं। और चिन्नू पूछ रहा है कि कब तक बनेगा। तो चिन्नू ना इस तरह की हेल्दी चीज़ें जो है बहुत कम खाता है, उसे पसंद नहीं आता है। लेकिन सानवी ना सब चीज़ें खा लेती है। अगर हम उसे बताते हैं कि इसे खाना अच्छा है, मतलब हेल्दी है, तो वो समझती है और खाती भी है। और अभी यहाँ पे मैं छोंक लगा देती हूँ। छोंक लगाने के लिए तेल गरम होने के बाद जीरा राई डाला है, फिर बाद में हरी क्या बोलते हैं, हरी मिर्च डाल देते हैं। तो हरी मिर्च डालती हूँ ना तो थोड़ा संभल के रहती हूँ। जब से मेरे आँखों में एक हरी मिर्च का जो दाना होता है ना वो गिरा है, आपको भी पता है ना, तो तब से ना थोड़ा डर लग रहा है। और अभी ना प्याज भी डाल देती हूँ। तो हरी मिर्च और प्याज अच्छे से फ्राई होने के बाद इसमें हल्दी डाल देती हूँ। हल्दी डालने के बाद अच्छे से चला लेते हैं। फिर बाद में थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर भी डाल देती हूँ। तो हरी मिर्च भी डाला है और लाल मिर्च पाउडर भी। फिर बाद में स्वाद के अनुसार नमक भी डाल देती हूँ। और अभी ना हरी धनिया डाल देती हूँ। तो हरी धनिया डालने के बाद बहुत देर तक नहीं रखना है, डाल के एक बार अच्छे से चला लेते हैं। फिर बाद में तुअर दाल को भी डाल देते हैं। तो आपको समझ में आ रहा है कि नहीं, तो ये तुअर दाल मतलब जिसे हम दाल बनाते हैं ना वो नहीं है, तो इसे शायद साबुत तुअर दाल कहते होंगे, तो मुझे ना ठीक से पता नहीं है। अगर किसी को इसका नाम पता है तो आप कमेंट कर दीजिएगा। तो तेलुगु में ना हम कंदुलू कहते हैं। फिर बाद में ना सभी को डाल के दे देती हूँ। और ये खाने में भी टेस्टी था। अगर बच्चों को हम कभी कभार इस तरह से बना के देते हैं ना तो उनको भी खाने को अच्छा लगेगा। फिर बाद में ना रात के खाने के लिए बीन्स की सब्ज़ी बनाने वाली हूँ। तो बस अभी बच्चे अपना पढ़ाई कर रहे हैं और ये फ़ोन में बिज़ी है और मैं अपना काम कर लेती हूँ। और अभी ना रात का खाना जो है वो मैं धीरे से ही बनाती हूँ, क्योंकि अभी हमने वो स्नैक खाया है ना, तो इसीलिए। लेकिन फिर भी मैं सब्ज़ी बना के रख देती हूँ। तो अभी सब्ज़ी बन रही है, तो वही सिंपल सा सब्ज़ी मैं बनाती हूँ। तो इसकी रेसिपी जो है वो मैं नहीं बता रही हूँ। और आप भी बोल रहे थे कि दीदी पूरी रेसिपी बताओ करके। अगर कुछ स्पेशल बनाना होता है तो मैं आपको रेसिपी शेयर करती हूँ। और ये जो आटा है ना, इन्हें भी मैं निकाल के रख देती हूँ। तो माँ जब आई थी ना तो आटा लाई थी, और आज मैंने जो बर्तन साफ़ करके रखे थे ना तो इसी में डाल के रख दूँगी। और बच्चे भी कह रहे थे कि बीन्स की सब्ज़ी बनी है ना तो हमें रोटी के साथ खाना है, क्योंकि अभी अभी हमने वो खाया था ना तो पेट थोड़ा हेवी हेवी है, तो इसीलिए बोल रहे थे कि चावल नहीं खाना है, आप रोटी बनाओ करके। तो फिर मैं रोटी ही बनाती हूँ। फिर बाद में जितने भी ये छोटे मोटे बर्तन हैं ना, इन्हें मुझे सेट करके रखना है। और ये जो एक प्लास्टिक का बकेट है और स्टील वाले जो है ना, इन्हीं में मैं रखना चाहती थी, लेकिन इन सब में ना नहीं आया है। और ऐसा लगता है कि मैं अपने घर में कम सामान रखती हूँ, लेकिन जब हम शिफ्टिंग कर रहे थे ना तब मुझे लगा कि इतने सारे है मेरे घर में, लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि मुझे ये लाना चाहिए, वो लाना चाहिए, घर में ये नहीं है वो नहीं है। लेकिन हम जैसे किराए में रहने वालों को ना जितना कम चीज़ें रखें उतना अच्छा है। और अभी मुझे ना इस घर में कुछ चीज़ों की ज़रूरत है, तो वही सोच रही हूँ कि अभी लाऊँ या ना लाऊँ, क्योंकि ना उन चीज़ों के बिना इस नए घर में Adjust हो पाना मुश्किल हो रहा है। बच्चों के लिए ही नहीं, हमारे लिए भी बहुत मुश्किल हो रहा है। तो बस मैं वही सोच रही हूँ कि आ, क्या करूँ। अगर इस घर के हिसाब से आ, सारा सामान लाते हैं तो इस घर में रहना है तो ठीक है, अगर कभी ना कभी हम इस घर से भी जाना होगा तो दूसरे घर के हिसाब से सामान सेट नहीं हो पाता है ना, तो वही अभी मैं सोच रही हूँ। तो हम जैसे किराए में रहने वालों का तो यही हाल है। तो अभी मुझे ना बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूँ। फिर बाद में देखो इस तरफ सब्ज़ी बन रही है और कुछ ये प्लास्टिक के डिब्बे हैं ना, इन्हें मैं सोच रही हूँ कि इस बड़े वाले स्टील के कैन में रख दूँ, लेकिन उसमें नहीं आ पा रहा है। फिर बाद में मुझे लगा कि इस तरफ तो जगह है, तो ये ऊपर वाला जो शेल्फ़ है ना, तो डेली यूज़ के जो बर्तन है वो मैंने इस तरफ कॉर्नर के तरफ रख दिया है और खाली जो डिब्बे हैं ना वो मैं पीछे के तरफ रख देती हूँ। तो मुझे अभी टाइम लगेगा। और आप कह रहे हैं कि इतने दिन हो गए हैं इस नए घर में जाके, अभी तक आपका घर सेट नहीं हो पाया है क्या करके, तो नहीं हुआ है। तो मैं क्या बताऊँ, अभी कुछ काम करने को है। तो ओनर भाभी भी कह रही थी कि अभी हमें कुछ काम करवाना है, तो यही सोच के मैं धीरे धीरे कर रही हूँ। लेकिन अभी त्यौहार आ रहा है ना गणेश चतुर्थी, तो गणेश चतुर्थी से पहले तो मुझे पूरा घर सेट करना ही करना है, चाहे मुझे डबल डबल काम करना क्यों ना पड़े, क्योंकि ना त्यौहार से पहले घर अच्छा होता है तो मन भी अच्छा होता है ना। तो जो भी त्यौहार होता है तो मैं त्यौहार से पहले घर को अच्छे से सजा कर रखती हूँ। तो ये मेरी आदत है, चाहे वो छोटा त्यौहार हो या बड़ा त्यौहार, घर को पहले मैं अच्छे से ठीक कर देती हूँ, फिर मुझे मन को अच्छा लगता है, फिर मैं पूजा भी अच्छे से कर सकती हूँ। और अभी देखिए रोटी बनाने के लिए मैंने आटा ले लिया है। तो मैं <laughs> यही सोच रही हूँ कि कम बनाऊँ या ज़्यादा बनाऊँ, क्योंकि बच्चे ज़्यादा नहीं खाते हैं, लेकिन कभी कभार ना उनको मन करता है रोटी खाने को, तो एक रोटी ज़्यादा खा लेते हैं। तो इसीलिए मैं सोच के डाल रही थी आटा। फिर बाद में रोटी बनाने के लिए आटे को मिला लेती हूँ। और मुझे ना रोटी बनाना मुश्किल लगता है, तो आप लोग ना आसानी से बनाते होगे, लेकिन पता नहीं मुझे रोटी बनाना मुश्किल लगता है और मुझसे ठीक से बनते भी नहीं है। और आप भी कमेंट करते हो कि Manasa तुम्हें रोटी बनाना नहीं आता है करके। हाँ, तो मुझे <laughs> रोटी बनाना अभी तक ठीक से नहीं आ पाया है, धीरे धीरे करके मैं सीख रही हूँ। फिर बाद में देखिए रोटी बनाना हो गया है और गैस स्टव के आसपास मैं साफ़ कर देती हूँ। तो ये सुबह की भिंडी की सब्ज़ी है और ये अभी मैंने बीन्स की सब्ज़ी बनाई है ना, तो अभी बच्चे खा रहे हैं। और यहाँ पे देखिए इतने सारे बर्तन हो गए हैं ना, तो इन्हें मैं पहले साफ़ करके रख देती हूँ। तो चाय के बर्तन, मतलब चाय के तो ज़्यादा बर्तन नहीं हुए हैं, लेकिन बच्चों के लंच बॉक्स और शाम के टाइम पे मैंने जो बनाई थी ना तुअर दाल का, उसके कुछ ज़्यादा ही बर्तन हो गए थे, तो वो उन सभी को मैं पहले साफ़ करके रख देती हूँ, क्योंकि बर्तन ज़्यादा दिखते हैं ना तो ठीक नहीं लगता है और कुछ काम करने को मन भी नहीं करता है, खाने को भी मन नहीं करता है। तो पहले मैं ये काम कर देती हूँ, फिर बाद में मैं भी खा लेती हूँ और इनके लिए भी दिया है, तो दोनों मिलके खा लेते हैं। और अभी ना रात में जो लास्ट काम होता है तो गैस स्टव को साफ़ करके फिर किचन को अच्छे से सेट करके रखना, तो यही काम हो रहा है। एक बार फिर से अच्छे से मैं गैस स्टव को पोंछ देती हूँ। तो सुबह के टाइम पे ना कुछ ज़्यादा खाना बनता है, मतलब ऑयली वाला खाना बनता है, तो एक बार मैं गीले कपड़े से पोंछ देती हूँ। और अभी रात के टाइम पे तो ज़रूर मैं ये काम करती हूँ, तो यहाँ पे बस गीले कपड़े से ही पोंछ देती हूँ। अगर गैस स्टव ज़्यादा गंदा होता है तो कुछ लिक्विड वगैरह डाल के साफ़ कर देती हूँ। तो आज ना गैस स्टव और स्लैब जो है ज़्यादा गंदा नहीं हुआ है, तो बस इसीलिए गीले कपड़े से अच्छे से पोंछ देती हूँ। और रोज़ रोज़ हम इस तरह से करते हैं ना तो ज़्यादा क्या बोलते गंदा नहीं होता है। और इस तरफ जो दीवार होता है ना, इसे भी एक बार मतलब दिन भर तो नहीं लेकिन रात के टाइम पे एक बार अच्छे से साफ़ करते हैं तो ज़्यादा गंदा नहीं दिखेगा। क्योंकि ना छौंक लगाते हैं या कुछ सब्जी बनाते हैं ना तो तेल जो है इधर उधर छिड़कता रहता है, तो इसीलिए ये काम भी अगर हम रोज़ का रोज़ करते हैं तो हमारा किचन जो है हमेशा साफ़ सुथरा रहेगा। तो देखिए मेरा किचन का काम हो गया है। फिर बाद में सारे लाइट्स ऑफ कर देती हूँ और इसी के साथ इस व्लॉग को भी मैं एंड करती हूँ। अगर ये व्लॉग आपको अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और मेरे चैनल में कोई नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कीजिएगा। मिलते हैं और एक अच्छे से व्लॉग के साथ।